नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज का जो हमारा टोपिक रहेगा वही वो रहेगा वही आईपीसी की दाराएं वही बहुत ज्यादा दोस्तों की तरब से डिमांड आ रही है कि सरहर्याना पुलिस कॉंस्टेबल का एक्जाम जो कि जुलाई और अगस्त में कंडेक्ट कराया ज तो बहुत ज्यादा क्योशन पूछे जाते हैं ठीक है तो बहुत ज्यादा दोस्तों को यह टेंशन ओरी थी कि सरह आईपीसी की दाराएं कहां से पड़ें तो भई हम उनके लिए आज आईपीसी की दाराएं लेकर सेम पैट्रन के उपर कराईजाएंगी जैसे हमने ग्राम paper के बारे में देख लेते हैं कि जो HSSC के दोवारा जो exam conduct कराए गए है उसमें IPC IPC की दाराओं से कैसे question पूछे गए है direct IPC की दाराओं से पूछे गए है या फिर कुछ journal question भी पूछे गए है चलो वही आज की class की शुरुवात करेंगे वही इसके साथ में इनफॉर्म कर देते हैं वही जो भी दोस्त कमांडो की तैयरी कर रहे हैं रियाना पुलिस के किसी भी exam की तैयरी कर रहे हैं चाहिए सब इंस्पेक्टर की कर रहे हैं मेल फिमेल सभी के लिए ये class बहुत ही important होने वाली है ठीक है तो जो भी दोस्त आये है चैनल को subscribe जरूर करें वही इसके साथ में बैल आइकन भी प्रेस करें वही उससे आपको notification time to time मिलती रहेगी वही चलो वही आज की class की शुरुवात करते हैं इसके साथ में आप अगर ग 2018 में अरियाना पूलिस का constable का इसके साथ में सब इंस्पेक्टर के जो एक्जाम होए थे उसके अंदर IPC के question है वही सबसे पहले question की तरफ बढ़ते हैं वही सबसे पहला question है कि दहेज अत्या कौन सी दारा से समंदित है यानि कि IPC में दहेज अत्या की बात कहां पर हुई है तो सबसे पहला question देख लीजिए वही दहेज अत्या वही दहेज अत्या इसके साथ में पहले यह बता देते हैं वही जो IPC की जो दाराएं हैं हमारी दारा नंबर एक से लेके दारा यान की 511 दारा हैं वही 511 तक हम जाएंगे इसके साथ में वही कुछ दाराओं में क्या है कि जैसे कि दारा एक का कुछ पार्ट है ABC जैसे 304 है 304 का ABC पार्ट है उस परकार जो टोटल दाराएं बताई जाती हैं वह है 506 लेकिन अगर हम नंबरिंग में बात करेंगे तो 511 तक ही जाएंगे इसके साथ में IPC में जो अध्याएं हैं वो कितने हैं वही 23 अध्याएं व और section कितने हैं वही section 511 है total पूछे तो 596 ठीक है वहीव देखिये question है कि दयज अध्या से समंधित कौन सी दारा है वही तो दयज अध्या से समंधित दारा पूछी गई है तो सबसे पहला जो option दिया गया है इसमें दिया गया है दोस्तों दाराओं का जो टोपिक है चाहिए वो हम ने कराया है कि पंचाइती राज के लिए कराया है कि आपको कहीं पे भी पूरे हरियाना में किसी भी चैनल के उपर 280 दाराओं कंप्लीट नहीं मिलेंगे वही सबसे पहले हमने उसको कराया था उसी परकार पैटरन के उपर IPC की दाराओं भी हम आपको कराएंगे ताकि आपका एक्जामे क्योशन गलत नहीं हो क्योशन देख लीजिए दयेज अत्या है 498a, 449a, 304b, 304b और 304a वही तो इसकी जो दारा है वह क्या है 304b वही 304b में किसकी बात हुई है दयेज अत्या की बात हुई है तो एक तो सबसे पहले वही आप अभी एनालिसिस किजिए कि एक तो डारेक्ट दारा से क्योशन प असी है वह भी इंपोर्टेंट दारा है वही जो इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट है सबसे पहले हम कल की कलास में वह बताएंगे इसके साथ कराएंगे हमें पहले इंपोर्टेंट फिर बाद में और दाराएं कराएंगे तो 304b में किसकी बात हुई है दयेज अत्या की बा अब इंगलिस वाड़ों को भी प्रोब्लम नहीं आनीचे वही डोवरी डैथ वही अब यह दहेज परता है क्या वही आप सभी लोग परिचित होंगे वही जैसे कि एक क्या हम कहते हैं जैसे एक लड़की की सद्धी होती है वह अपने ससुराल जाती है वही ठीक है वही तो ल दहेज के लिए जो अत्या की जाती है उसको हम क्या बोलते हैं कि दहेज अत्या यानिकी डोवरी डैथ वही तो वही इसमें क्या लिख्या गया है थोड़ा सा ये तो एक्जाम पॉइंटों भी उसे हो गया वही इसमें लिख्या क्या गया है इसमें लिख्या गया है कि अग अगर उससे देज की मांग की जाती है उससे देज की मांग की जाती है और देज के लिए उसकी अत्या कर दी जाती है लेकिन अत्या से पहले ये परमान मिल जाएंगी या तो उसको जलाया गया है या फिर उसके साथ में अरेस्मेंट की गई है तो उसके परिवार को सजा दी ज से कम सजा नहीं है से कम सजा नहीं होगी जर्नल क्योशन भी आते हैं अभी बताते हैं अभी एक्जामें पूछ लिया जाए कि दहेज़त्या के लिए कम से कम कितने साल की सजा होनी चीए तो हम क्या कहेंगे साथ साल की सजा होनी चीए ठीक है और इसके साथ में साथ साल से ज्य तो कि यहादा a banker है तो उसमें हम क्या कह सकते हैं कि उसको lifetime यायनकि उमर बर भी उसको कारवास दिया जा सकता है याई कि उसको जेल में उसको रख्या जा सकता है थीक है तो यह क्या हो जाएगा डौरी सब्सक्राइब लेकिन जो दारा हम पढ़ेंगे उसको अच्छे से पढ़ने वही यानि कि उसके बारे में जितने भी सब्सक्राइब लेकिन आपको क्या है कि आपको दाराएं थोड़ी से अच्छे से कलियर होनी चाहिए तभी आपका क्योशन ठीक होता है दूसरे क्योशन की तरफ बढ़ते हैं दूसरा क्योशन क्या है वही देखिए IPC में IPC यानि की इंडियन पैनल कोड पूछ लिया जाए क IPC की फुल फॉर्म क्या है इंडियन पैनल कोड और इसके साथ में अगर पूछा जाए इंडि में बारतिय दंड सहीता वही आईपीसी में खालिस्तान के तैद जालसाजी को प्रविभासित किया गया है जालसाजी यानि कि सडियंतर रचना जालसाजी को कूट रचना भी ब बॉलते हैं तो चार आपको ओप्सन दिये गए है 468 463 465 और इसके साथ में चार का है 466 ठीका बई चार ओप्सन है आईपीसी की दारा 463 में 463 में क्या बात हुई है जालसाजी की प्रिभासा की बात हुई है देखिए दोस्तों जैसे हमने ग्राम स्यू के लिए जब हमार याना पंचाइती राज अदिनियं नाइंटी नाइंट सबसे पहले आपको 33 याए इसके बाद में हम आपको दाराएं कराएंगे तो इन सभी में क्या है कि इनके लिए क्या-क्या मतलब इसके लिए नियोजन हैं इसके साथ में क्या-क्या इनके लिए दंड हैं जाल साजी में सडी अंतर में कोई पकड़े आ जाए तो इसके लिए क्या-क्या दंड हैं इसके लावा इन दाराओं में इसके लिए दंड दिये गए हैं भई, ठीक है भई, तो परिवासागी बात करें तो याद रखें भई, जाल साथ जी के परिवासागी बात कहां पे हुई है, तो 463 में हुई है, आज केवल एक ओवर्विव चल ले है है भई, कि किस परकार हम द जांच की जाती है, या प्राद की जांच की जाती है, क्योशन ये का गया है कि विदिक रूप से, पहले इसका स्क्रेंच शोट लें भई, बिल्कुल इजी हो जाएंगी ये टोपिक आपको ज्यादा मुश्किल नहीं लगेगा भई, अब प्रोब्लम ये है कि भई, अभी जो देखिए, दो से तीन क्योशन पुछे जा रहे हैं, अभी जो ग्राम स्चीव में, जो एचे ससी ने सभी को चोका दिया, कि दस से बारा क्योशन डाल दिये गए भई, दाराओं के उससे यान कि आपको सबक लेने की ज़रूरत है, क्या पता, यहाँ पे, कुछ ज्यादा इसका पॉर्शन बढ़ जाए भी एक्जाम में, क्योशन नमबर तीन भई, अब बहुँ ज़्यादा दोस्त बोल देंगे कि सर नहीं बढ़ेगा, आप लोगों को पता है, तो ठीक है भई, एक दो क्योशन कर लेना, क्यानम है, ठीक है, यही बता रहे हैं, लेकिन जो कमंड इक रूप से कैद में, एक व्यक्ति की एक अपराद की जाच की जाती है, देखें, आप सभी लोग जानते हैं, कि सबसे पहले क्या होता है, कि अगर किसी के खिलाफ वारेंट होता है, तो पुलिश क्या ले जाती है, उसको गिरफ़तार करके ले जाती है, गिरफ़तार करके यान की क्या करती है 24 गंटे के अंदर जज के सामने पेस करती है ऐसा ही होता है जज फिर क्या करता है कि उसको या तो रिमांड के अंदर बेज देते हैं या फिर उसके उपर जो भी चीज चलती है या तो पुलिस के या तो जेल में बेज देते हैं या रिमांड में बेज देत या फिर वही पर उसका फैसला सुना देते हैं तो पूछा गया है कि विदिक रूप से कैद में अगर यह क्टी है कि इच्षिक अपराद की जा, देखिए ये सभी qeution 2018 में पुछे गए है, तो देखिए, पहला चो कहा गया है कि न्याया एक मजिस्ट्रेटिछ ब WAY दूसरा कोन सा याक बदक, कारिये पाल Aunque, कारिये पालकunes बदक और तीसरा तीस्रा कोन सा याक पुछ अधीकारी ओप्सन देख लीजिए पुलीस अदिकारी और फॉर्थ क्या है कि A & C दोनों भई यानि कि 1 & 3 A & C के इसाब से आम एक 2-3-4 लिख रहे हैं तो यह दोनों भई तो इसमें क्या होगा देखे भई जब एक कैदी होता है उसको भई पुलीस लेके जाती है किसी वेक्ति को तो क्य क्या होता है या तो जज का काम होता है या फिर पुलीस का काम होता है दोनों के बीच में काम चलता है तो भई एक तो क्या होगा नियाएक जो नियाएक करने वाड़ा मजिस्ट्रेट है इसके साथ में भई पुलीस अदिकारी तो आपका राइट एंसोर क्या होगा 1 & 3 दोनो यानि कि दोनों हो जाएंगे आपके, ठीक है, कलियर हो गया भई, तो जर्नल क्योशन भी पूछे जाते हैं, ठीक है, आगे की तरह बढ़ें भई, क्योशन सुन लीजिए, बारतिय साक्षिय अदिनियम, यानि कि देखे क्योशन का जो लेवल हम बता रहे हैं, इस तरीके से उ कहां से स्टार्ट हुई, फिर ये बनी, फिर इनकी दाराएं, अब क्योशन के हिसाब से देख लिजिए भई, बारतिय साक्षिय अदिनियम, खालिस्तान में अस्तितों में आया, यानि कि इंडियन एविडेंस एक्ट, इंडियन एविडेंस एक्ट यानके 1872 है, वो अदिन क्योशन नमबर 4 वई, तो देखिए भई ये जो आपका है बारतिय साक्षिय अदिनियम, देखिए एजटिज भी आपका एक्जाम में क्योशन आ सकता है कि क्योशन कई बार रिपीट होते है, क्योंकि यह 2018 का है भई, डारेक्टियर रिपीट हो जाए, तो बारतिय साक्षि कब अस्तितव में आया कि अस्तितव में आया तो इसके लिए और इंग्लिस में प्रोब्लमिंग्लिसमें आती है क्योंकि साक्षय पता ही नहीं चलता वहीं तो साक्षья क्या होता है evidence है बही एंडियान लगा दो हुश इंडियन एए अथारह सो बैतर श को है है वही इसके साथ में एक सेप्टंबर है यह क्लास रूख करने का परपज यह है वही ताकि आपको ज्यादा अभी आपके पास टाइम हा वही और पढ़ना आपको बहु एक चीज को बार-बार पड़ाया जाएगा लेकिन जो चीज इंपोर्टेंट है जो जिसमें नंबर ज्यादा कठनी की पोसिबिलीटी होती है वो चीज बहुत कम लोग कराते हैं ठीक है और हम उसी टोपी को उठाते हैं जैसे हम पिछे भी उठाते रहे हैं एक सपंगर भईई एक सपंगर 1842 को क्या हुआ था वई यानि कि इंडियन एविडेन्स एक्ट यंगे अठारा सो बैतर अस्तितव में आया था वई bell कब अस्तितो में आयाया तो हम बताएंगे 1 2022 में भई हटारा सो बैतर में एक सप्टेंबर 1818 2021 वई ठीक हा बई आगे की तर देखिए कुछ important दाराएं हैं वो हम जैसे आगे classes के अंदर आपको पढ़ाएंगे तो important important पहले ही बता देंगे ताकि आप ज्यादा यान की चीज़ों में mix ना हो जो दारा उठाएंगे उसको अच्छे से समझा देंगे ऐसा नहीं है कि अपराद के लिए दंड यानि कि इसके प्रिवार वालों के दोवारा यानि कि अगर अत्या कर दी जाती है तभी दैज पर था दैज की मांग की जाए कुछ evidence पाए जाए तो इस तरीके से आपको पढ़ाए जाएंगे ताकि आपको थोड़ा detail में clear हो जाए बई अब एक question है बहुत important question है अभी 2018 में पूछा गया है किस से संबन्दी था वई यानिकि हम दारा नंबर 360 वई यानिकि दारा number 360 है किस चीज से संबन्दी था वई किस चीज से संबन्दी सहा बई सबसे पहला option आया था अपहरण आप हरन दूसरा जो option आया था वही चोरी वही चोरी और तीसरा जो option आ था अत्या वही अत्या और फॉर्थ था कोई नहीं वही अब देखें ये HSSC UPSC बन जाता है वही यहाँ पर जैसे UPSC में पुछे जाते हैं A, फिर B, A and B दोनों या फिर इन में से कोई नहीं तो बहुत मैकसिमम जो cutoff है वह 40 के आसपास रह जाएगी जिसमें जो अच्छे से दोस्त जो हमारे पढ़ते हैं उन्हीं का selection होगा यह तो क्या है कि ना तो negative marking है कुछ भी हम put करेंगे ठीक है वही तुके भी लग जाते हैं बहुत ज्यादा दोस्तों गे तो इसलिए क्या है कि वही इस में देखें अब यह गलत क्यों होगा वैा दारा नंबर 360 किसकी बात हुई है अपरण की चोरी की ऐत्या की चलो लोगें की बात तो नहीं हुई उरी दे वि yum preserv زब् tane बश्याओ भी नहीं कोई नहीं क्या है कोई नहीं इन से कोई नहीं आ प्रोब्लम आजाएगी अब भी apparent, देखिए, दो चीज़े हैं भई, अब इसके English के option हमें भी नहीं पता, भई, English में क्या पुछा गया है भई, इसमें, देखिए, अगर यहाँ पर आपर रन के जगह पे, देखिए, दो चीज़ होती है, एक होता kidnapping, किड़नेपिंग, किसी को kidnap करना भई, और एक होता abduction, एक ही होते हैं भई, थोड़ा सा इनकी definition के अंदर फरक होता है, अगर यहाँ पे, अगर यहाँ पे, इंगलिस में अगर option आता है abduction, abduction, यह भी आपर रन होता है, और kidnapping भी आपर रन होती है, किड़नेपिंग भी क्या होती है, अपर रन होती है, लेकिन IPC में अपर रन नहीं लिख्या गया भई, किड़नेपिंग को अपर रन नहीं लिख्या गया है, और यहाँ पे, किड़नेपिंग को क्या लिख्या गय और यहां पर अगर Abduction लिख्या गया है तो तो कैसी की बात हुई है? अब अरण की बात हुई है यह अप अरण की बात 32 में चोरी की बात हुई नहीं अत्या की बात हुई नहीं तो right answer क्या होजएगा कोई नहीं लेकिन दोस्तों अगर यहां पे abdaction है तो आपका जो right answer होणा है वो कोई नहीं आएगा और सभी लगा के आएगे भी apparent, चोरी हो रात्या कोई नहीं के उपर बहुत कम जाते हैं हमने भी community में question डाल के देख रखे हैं कोई नहीं पे कोई नहीं जाता हुई हुई ठीक है तो क्या जैगा आप याद रखेंगे दारा नमबर 360 में किसकी बात हुई है वेपरेंड की बात हुई है कीड़नेपिंग की बात हुई है इंगलिस का option दीखे हैं भई अगर अब की बार एकजाम में आ जाता है तो kidnapping है तो ठीक है वही, kidnapping है तो धारा नंबर 360 ठीक है वही अगर apparent है और इसके साथ में abduction लिख्या हुआ है इंगलिस में abduction लिख्या हुआ है तो क्या जेगा धारा नंबर 362 apparent होती है तो याद रखेंगे apparent कौन सी धारा होती है, 362 होती है, ना कि 360 होती है इस question के उपर बहु ज़्यादा दोस्त confuse हुए होंगे जान तक है ठीक है तो यह हम clear करते हैं, इसके साथ में यह 360 का भी देख लेते हैं पहले इसका screenshot लें अब 360 के उपर चलते हैं 360 में क्या है? कि अब की बार पूछा गया है, 360 लेकिन अब की बार एक्जाम में क्या पूछ लिया जैü 369 या पूच लिया जै Hug 604 दा रहा हैं तो अभी बता देंगे वहीं यह किडमेंपिंग 309 का मतलब क्या होता है किडनेपिंग होता है रह하면서 ठीक है one कि यानि कि हम आप बोलते हैं व्यपर ओर आप आ अbero 2 वया परन समझ गए हूं कि फिर तो किटड़ नपीग कहा की किड़नेपिंग है कहा से इंडिया किड़नेपिंग फ्रोम इंडिया बारत की बदेपिंग फ्रोम कि यहीं Shepherd साथ में 361 यानि कि kidnapping by legal guardian kidnapping by legal guardian समझाएंगे इंगलिश ज्यादा होगी ठीक है guardian देखें दोनों में क्या है कि देखें 369 में kidnapping में का गया है kidnapping के दो टाइप में पहला है इंडिया से दूसरा क्या है वह kidnapping legal guardian से वह अब यह legal guardian में क्या फरक इसमें तो सिद्धी सी बात है अगर किसी की सहमती के बगार हम किसी को kidnap करते हैं तो भी हमें सजा दी जाएगी उसको kidnapping मान्या जाएगा कौन सी दारा लगाए जाएगी 360 लगाए जाएगी ठीक है लेकिन 301 में legal guardian का मतलब क्या है कि अगर मालिया कि अगर हम kidnapping करते हैं किसी छोटे बच्चे की अगर कोई बच्चा है वो 16 साल का है अगर मालिया के male है male है और 16 साल से कम उमर है लेकिन female है जिसकी उमर 18 साल से कम है फिमेल है female है अगर कोई वैक्ति है अगर उनको kidnap करता है उनके संरक्षन के लिए उनके अच्छे के लिए अगर मालिया कहीं पर वो जा रहे हैं उनको उठा के भई या इनकी किसी सुरक्षित जगए के उपर पहुँचा देता है तो वो उसको kidnapping नहीं मानिया जाएगा भई अगर माल वैक्ति की सहमति के बगार क्योंकि यह तो क्या है यह तो 18 साल से उपर है इनके सोचने समझने के सकती है इसमें तो कोई excuse नहीं दिया जा सकता लेकिन यहां पर legal guardian रख्या गया है कि छोटे जो बच्चे है या फिर unsound mind अगर कोई वैक्ति क्या है कि गाली गलोच करने जाके किसी कमरे में डाल के उसको बंद कर दो वही तो फिर यह नहीं कि आपके उपर case किया जाएगा वहाँ पर आपको सबूत देना पड़ेगा कि यह unsound mind है यानि कि एबद्धा बोल लिया है या फिर इस तरीके से कुछ excuse दिये जा सकते हैं लेकिन normal case में तो kidnapping 360 हो जाएगी लेकिन अगर आप छोटे लड़कोजेश की 18 साल से कम उमर है यानि कि छोटे बच्चों के लिए या फिर कोई वेक्ती गाली गलोज करता है unsound mind का है तो उसके लिए क्या है कि उसके लिए 361 दारा है और 362 में क्या है abdaction यानि कि परण एक ही है कहने में बस लिखने में पांच साल का होता है कहीं पे लिखे कहीं पे नहीं होगा जब तक यानि की मेजूर्टी में रहेगा जब तक उसके सांसद उसके उपर वो रहेंगे जैसे प्रणमंत्री मोध दिए क्या पांच साल का कारी इकाला वई सभी सांसद अपोजिट हो जाएं किसी और को उठा के बना दे नहीं हूँ अभी पांच सल का बहुमत के साथ बहुमत दल का नेता रहेगा तब तक परदान मंतरी है ठीक है तो स्विधान में कुछ चीजे डारेक्ट नहीं है कि हमें लगता है कि सब चीजे इस तरीके से हैं तो यह हमारे पांच क्योशन हुए हमने कंप्लीट किये ठीक है यह सभी क्योशन 2018 के पेपर में पूछे गए हैं 2016 में पूछे नहीं गए अब 2021 में देखते हैं बहुए IPC के दाराओं से कैसे क्योशन आते हैं और हम आपको किस तरीके से बहुत अच्छे तरीके से आपको वही समझाएंगे ठीक है जो दोस्त वही नए आए हैं ग् समस्यू के लिए हरियाना पंचायती राज दिनियम उनी सो चुराण में कि वही 288 सभी क्लासी चैनल के उपर अवेलेबल हैं साथ में नोट्स भी तयार किये गए इंदी में निच्छे पट्टी चल लेगी वहां पे आपको मिल जाएंगे तो वही इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा वही शेयर करें और जितने भी जो दोस्त नहीं आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अपने दोस्तों को बताएं कि यहां पे आपीशी की धाराएं कराई जाएंगी जिससे आपको कोई भी प्रोब्लम नहीं आएगी चलो वही मिलते हैं अगली क्लास मे तब तक के लिए धन्यवाद